दोस्तों इस तरह के स्टेटस वीडियो बनाने के लिए आप अपने kinemaster को सबसे पहले ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सिक्सटी रेशियो नाइन का ये साइज ले लेंगे। यहाँ से लेने के बाद अब आपको क्या करना है, मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद आपको एक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ से एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेता हूँ, वाइट कलर का आपको एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है। फिर टिक के निशान पे ओके कर देना है। फिर इस लेयर को सेलेक्ट करके थोड़ा सा स्लाइड करके इसका साइज़ थोड़ा बढ़ा देना है, अप टू इलेवन ट्वेल्व तक कर दीजिए इसका साइज, ठीक है। इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, ओके के बटन पे अगेन प्रेस कर देना है। इसके बाद आपको जाना है लेयर वाले ऑप्शन में। लेयर वाले ऑप्शन में जा कर के आप उस पिक को सेलेक्ट करेंगे जिस पिक को आप यहाँ पे रखना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ से मैंने एक पिक सेलेक्ट कर लिया और इसका साइज़ मैं यहाँ से कुछ बढ़ा देता हूँ। यहाँ से साइज़ बढ़ाने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे चले जाना है। इस साइड देखिए ये थ्री डॉट आपको दिख रहा होगा, इस थ्री डॉट को क्लिक करना है। थ्री डॉट को क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर पहले नंबर पे ही डुप्लीकेट का ऑप्शन, आपको इस डुप्लीकेट वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर देना है। इस लेयर को आपको सेलेक्ट करके इसे स्लाइड करना है। स्लाइड करके थोड़ा सा इधर लाना है और पीछे वाले लेयर को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद इसका साइज़ थोड़ा सा हम और बढ़ा देते हैं। साइज़ बढ़ाने के बाद इसे जस्ट थोड़ा सा आप नीचे कर दीजिए ऐसे, और इसके साइज़ को थोड़ा सा छोटा कर दीजिए। छोटा करने के बाद कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे इसे रख देते हैं। यहाँ पर इसे एडजस्ट करने के बाद पीछे वाले लेयर को फिर से हम सेलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद इस साइड हम स्लाइड करते हुए जाएंगे और एक ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ से देखेंगे अल्फ़ा ओपासिटी का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। इस ओपासिटी को आप क्लिक करेंगे और इसे डिक्रीज कर देंगे, लगभग इसे 50 या 51 के करीब रहने देंगे। यहाँ पे इतना हो जाने के बाद आप इसे स्लाइड करते हुए नीचे आप देखेंगे जो लेयर ये दोनों, इसे लेयर को स्लाइड करते हुए ये वाइट वाले लेयर के जितना आप कर देंगे। हम पहले लेयर को पकड़ते हैं, स्लाइड करते हुए यहाँ तक कर दिए और इसी प्रकार से दूसरे लेयर को हम सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करके हम स्लाइड करते हुए यहाँ तक कर देंगे। इतना होने के बाद अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ से लेयर में जाना है और आपको एक टेक्स्ट सेलेक्ट करना है। टेक्स्ट सेलेक्ट करने के लिए आप कहीं से भी टेक्स्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। और अगर आपको ये पीएनजी टेक्स्ट लिखने नहीं आता है तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को देख करके आसानी से टेक्स्ट बना सकते हैं। इसे अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर लेंगे। कहीं भी आप यहाँ पे मैं इसे एडजस्ट कर देता हूँ और इस लेयर को भी स्लाइड करते हुए आप वाइट वाले लेयर के यहाँ तक कर देंगे। इतना काम हो जाने के बाद दोस्तों एक बार और आप क्या करेंगे, लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद एक और आप आपको यहाँ से आ, एक ऑडियो का क्लिप जैसा ये लेना है और इसे लेने के बाद दोस्तों आप नीचे यहाँ से जाएंगे, स्लाइड करते हुए देखेंगे यहाँ से आपको एक ब्लेंड का ऑप्शन मिलेगा। हम नीचे गए, यहाँ पर देखिए आपको ब्लेंड का एक ऑप्शन मिलेगा और इस ब्लेंड के ऑप्शन को आप जैसे ही क्लिक करेंगे, स्लाइड करते हुए नीचे जाएंगे और यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई का ऑप्शन एक मिल जाएगा। मल्टीप्लाई के ऑप्शन को जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से आपका ये स्क्रीन हो जाएगा। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, इस लेयर को ओके करने के बाद इसे सेलेक्ट करके इसे रिसाइज करेंगे और इस टेक्स्ट के ऊपर यहाँ पे आप लगा देंगे कुछ अपने हिसाब से इसे एडजस्ट करके कुछ इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा सा हम और ऊपर कर देते हैं, ओके। क्लिप छोटा होने की वजह से ये स्लाइड नहीं हो सकता है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद वापस से ये थ्री डॉट पे जाएंगे और इसका डुप्लीकेट ले लेंगे। डुप्लीकेट हम ले करके और इसे आप पकड़ के इस लेयर को और धीरे से स्लाइड कर देंगे यहाँ तक, जैसे ये ख़त्म हो रहा है उसके बाद, ठीक है। फिर इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर उसी थ्री डॉट पे जाएंगे, डुप्लीकेट लेंगे और डुप्लीकेट लेने के बाद इसे अब स्लाइड करके इस ये जहाँ पे ख़त्म हो रहा है वहाँ तक आप इसे कर देंगे। ये प्रक्रिया तब तक आप करेंगे जब तक आपका वाइट वाले लेयर के बराबर ना हो जाए। फिर डुप्लीकेट हम लेते हैं और डुप्लीकेट लेने के बाद इसे स्लाइड करते हुए हम यहाँ पे कर देते हैं, ठीक है। अब हमारा लगभग लगभग वाइट के बराबर हो चुका है। इतना होने के बाद दोस्तों अब क्या करेंगे कि ये जो आपका वाइट लेयर, जो आपका ये फ्रंट पे सबसे पहले आपने बैकग्राउंड जो लिया था, इस बैकग्राउंड को आप क्या करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट रखेंगे और सेलेक्ट रखने के बाद आप चले जाएंगे करीब करीब यहाँ पर जाने के बाद इस कैची वाले ऑप्शन पे जा कर के यहाँ पर आपको लिखा होगा स्प्लिट का ऑप्शन थर्ड नंबर पे, इस स्प्लिट के ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। फिर थोड़ा स्लाइड करेंगे और स्लाइड करने के बाद फिर से आप क्या कर देंगे, यहाँ से फिर वही स्प्लिट का ऑप्शन, फिर थोड़ा सा स्लाइड करेंगे। स्लाइड करने के बाद फिर जाएंगे और फिर से वही थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इस तरीके से चार पार्ट में ये डिवाइड हो गया आपका वाइट बैकग्राउंड। इतना होने के बाद ये फर्स्ट वाले लेयर को आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से देखेंगे आपको एक यहाँ पर ग्राफिक का एक सिंबल दिखेगा, इसे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप इसे यहाँ पे लाइट स्लाइडर नाम से एक आपको ग्राफिक मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिलता है तो इसे स्लाइड करते हुए आप जाएंगे और गेट मोर के ऑप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे ग्राफिक्स दिख जाएंगे आपको और वहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं लाइट स्लाइडर। तो लाइट स्लाइडर को हमने सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम इफेक्ट दे देते हैं। यहाँ से हम पहले वाले लेयर पे दे दिए, इसी तरह से हम दूसरे वाले लेयर पे देंगे, दूसरे वाले लेयर को सेलेक्ट करेंगे और ग्राफिक देंगे लाइट स्लाइडर में जा कर के दूसरे वाले लेयर पे हम चेक कर लेते हैं। जैसे ऐसे ऐसे करके हम इसे दे देते हैं, ठीक है। इसी तरह से हम सब करने के बाद तीसरे पर भी दे देंगे और चौथे पर भी दे देंगे, ठीक है। इतना करने के बाद अब आप सिंपली यहाँ से इसे क्या करेंगे, सेव कर लेंगे। दोस्तों सेव होने के बाद फिर से हम उसी वीडियो को यहाँ पे वापस लाएंगे। यहाँ से हम मीडिया में चले जाते हैं और जाने के बाद जहाँ से भी हमने एक्सपोर्ट किया है उसे हम ले लेते हैं। यहाँ पर हमने एक्सपोर्ट किया था वो ले लिया है। आपको एक बार प्ले करके दिखा देते हैं यहाँ पे। तो कुछ इस तरीके से ये प्ले हो रहा है और देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब ये इतना होने के बाद अब आप क्या करेंगे कि इसे सेलेक्ट रखेंगे और फिर से आपको यहाँ क्लिप ग्राफिक्स में फिर से जाना है और क्लिप्स क्लिप ग्राफिक्स में जाने के बाद यहाँ पर देखेंगे फ़ोटो प्रिंट नाम का एक ग्राफिक मिलेगा आपको। और नहीं मिलता है तो आप परेशान मत होइएगा, नीचे स्लाइड करते हुए जा कर के गेट मोर पे जब आप जाएंगे तो गेट मोर में बहुत सारे ग्राफिक्स आपको मिल जाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप इसी ग्राफिक का यूज करें, आप अपने हिसाब से जो भी आपको अच्छा लगे, सुंदर लगे, उसे आप इंस्टॉल करके यूज कर सकते हैं। अब देखते हैं हम यहाँ पे फ़ोटो प्रिंट वाले ऑप्शन को क्लिक जैसे ही करते हैं, यहाँ से हम एक ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट किए, आप चेक कर सकते हैं कौन सा हमें अच्छा लग रहा है। जैसे ये है तो देखिए बहुत ही अच्छा यहाँ पे दिख रहा है। अब इसे हम एक बार और प्ले करके आपको दिखा देते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और आप यहाँ से ज़रूर कुछ सीखे होंगे। Thank you दोस्तों।